वेल्कम कि मैं चैनल आज की मैं इस वीडियो में आपको बनाकर बताने वाली हूँ यह बहुत ज्यादा यूनिक डिजाइन है और इसे बनाना बहुत ज्यादा एजी है तो आईए हम अपने वीडियो के स्टार्ट करते हैं यह मैंने स्लिप्स कट कर लिया है यह हमारे स्लिप्स की खुली साइड है यह बंद साइड है बंद वाली साइड की तरफ से हम लोग को एक एक इंच पर कट लगाना है मैं कट लगा कर बताती हम कैसे लगाना है एक इंच उपर से रखना है उपर की तरफ से एक इंच नीचे की तरब से इसको मिला लेना हम लोगों अब हमेंसे कट कर लेना है कर लेना हमें इसे स्टीच कर लेना है यह मैंने काट लिया और इसमें पेश्ट कर लिया है पेश्टिंग पेपर से अब हमेंसे स्टीच कर लेना है इस तरीके से पहले हम लोगों किपड़े को अच्छे से फोल करना है इसके बाद इसके उपर स्टालाई लगानी है मैं अच्छी है यह मैंने पूर अच्छे से सिलाई लगा लिए अब हमेंसे तो कट करना लेना हमें यह आज़ए तिन इंच कटे वे पूरे में अच्छे कट लगा लेना है यह मैंने पूरे को अच्छे से कट कर लिया है अब हमें इसके लिए एक वाइट पेपर लेना मैंने एक वाइट पेपर लिए आप लोग नीच पेपर भी ले सकते हैं कि अब इसकी लंबाई हमारे च्लिफ जितनी है और इसकी चॉड़ाई टीन इंच है और रेकर इसकी लंबाई हमारे च्छे जितनी है अब इसमें हमें क्रॉस डिजाइन से इस तरीके से हमें दोनों साइट से स्टीच कर लेना है इस पेपर पे एक रोपते वे इसके ऊपर एक डालते वे अच्छे सम लोगों को इस्टीच करना है कर दो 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 तक ह्य बेखले लेसे हं लिप्र बारे बस उत्सेर अब है इसके बाद हमें एक हिंच आड़ी अपने पट्टी काट लेनी एक उसके बाद हमें इसे इसके उपर रखना है भी फिर आपनी स्लीप लेगें ही पकती ही वल्डी तरब से उल्टी साइट करने है अशे में नीचे ६ड़े रखना है अच्छ सा लगा ली में अपर यह लगानि तहकेント हैं अच्छा हुआ जया है कि छूचिए ऐसे इस सेम हम लोग को दूसरी साइट पे भी सलाय लगा लें अच्छे से लग चुका है अब हम इसे पलट कर पकी सलाय लगा लेते हैं इस तरीके समनों को पहले पेपर को अच्छे से निकाल लेना अच्छे से यह बहुत एजली निकल जाता है अब हमें इसे कपड़े को अच्छे से साइट करते हो पकड़ते हो सलाय लगा लेना चाप सलाय अच्छे से अच्छे साइट कर अच्छे से एक बहा है प्रवादो नहीं है जाए लागतो नहीं है लागतो यह जाएए लागतो इस तरह से हमारी उल्टी साइड में जो मैंने ये पट्टी लगा है अब हम इसे पक्की कर लेते हैं शिलाय लगा कर इस तरह से मोड़ते हैं हम लोगों को शिलाय लगा लेना इस तरह से हम लोगों को दोनु साइड में आसे ही पक्की सिलाय लगा लेने हैं ताकि हमारा अच्छे से फिनीसिंग आसे हैं तो इस तरीके से हमारा ब्यूटिफूल सा स्लीप्स ड्रीजाइन बिल्कुल बन कर तयार हो चुका है फिनीसिंग के साथ यह मैंने कूर्टी से मैच करते हुए यहां पर एक एक सीसा लगाया आप लोग चाहे तो यहां पर इस तरीके से एक एक पल भी डाल सकते हैं इस जगे पर मैंने सीसा लगाया अपनी कूर्टी से मैच करते हुए आप लोग इस पल से डेकुरेट कर सकते हैं अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज एक लाइक जगल करें थैंक यू